नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग अपने सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लें जो भी हमने समांतर श्रेणियों में पढ़े। और जैसा कि नाम बता रहा है समांतर मतलब जहाँ अंतर समान रहे। तो समांतर श्रेणियाँ जो हैं वो संख्याओं की एक ऐसी सूची है जहाँ पे प्रत्येक पद अपने से पहले पद में कुछ एक निश्चित संख्या जोड़ करके हमें प्राप्त हो जाए। तो चलिए आइए कुछ उदाहरण से इसको समझते हैं। तो अगर हम एक बहुत ही साधारण सा उदाहरण ले लें, एक, दो, तीन, चार, और इस तरह से अगर ये सूची बढ़ती रहे तो ये भी एक समांतर श्रेणियों की सूची कही जाएगी। कारण ये है कि आप अगर प्रत्येक उत्तरोत्तर पद को उससे पहले वाले पद में से देखें घटा के, तो आपको एक अंतर जो मिल रहा है वो समान ही रह रहा है। जैसे दो में से एक अगर घटाया गया तो एक, तीन में से दो अगर घटाया गया तो एक, चार में से तीन भी अगर घटाया गया तो एक। इसी प्रकार कुछ और उदाहरण भी हो सकते हैं, जैसे कि तीन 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 तीन। जी हाँ, आपको ये देख करके बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि अरे यहाँ पे तो जो हमारे पास सूची दी गई है इनकी संख्याओं में कोई अंतर है ही नहीं, क्योंकि इनकी संख्याओं में भी समान अंतर है। और मैं आपको एक और सूची देना चाहती हूँ और वहां पे आप ये देख सकते हैं कि मान लीजिए आपको सूची दी गई है जिसमें संख्याएं हैं इस तरह से जो आपको दिख रही हैं दशमलव में भी, और ये जो हैं ऋणात्मक संख्याएं भी हैं। और अब आप एक बार वीडियो पॉज करके यहाँ पे इन सूचियों में जो भी दो क्रमागत आपको पद मिल रहे हैं एक बार उसका अंतर निकाल के देखें।
तो अगर आप ये अंतर निकाल चुके हैं तो आप देख सकते हैं कि अगर हम माइनस डेढ़ में से माइनस एक को घटाएँगे तो हमें माइनस ज़ीरो पॉइंट पाँच मिलेगा। इसी प्रकार माइनस दो में से माइनस डेढ़ हटाएँगे तो माइनस ज़ीरो पॉइंट पाँच मिलेगा और ये भी माइनस ज़ीरो पॉइंट पाँच मिलेगा। और इस बात से हम ये कह सकते हैं कि अंतर तो समान है, परंतु अंतर जो है वो ऋणात्मक है। और मैं आपको बता दूँ कि हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके पास यहाँ पे जो अंतर आ रहा है वो एक सकारात्मक संख्या है या फिर वो शून्य है या फिर वो नकारात्मक संख्या है। सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बात यहाँ पे मायने रखती है कि जो अंतर है वो समान हो। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि समांतर श्रेणियों की परिभाषा क्या हुई? संख्याओं की एक सूची जिसमें दो क्रमागत संख्याओं के बीच का जो भी अंतर है वो हमेशा ही समान रहे। और अब आइए चलिए हम इसका एक व्यापक रूप देख लेते हैं। तो कोई भी समांतर श्रेणी की सूची अगर होगी तो आप उसको परिभाषित कर पाएँगे इस तरीके के व्यापक रूप से, जहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर मेरे पास पहला पद ए है तो दूसरा पद मुझे मिल रहा है, इसमें जो समान अंतर मैंने माना डी जोड़ के। अब अगर आप दूसरे पद में फिर से क्या जोड़ दें, क्योंकि अंतर समान रहना है तो डी जोड़ दें, तो आपको तीसरा पद मिल जाएगा। अगर आप तीसरे पद में फिर से समान अंतर क्या जोड़ दें, डी जोड़ दें, तो आपको चौथा पद मिल जाएगा। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमारे पास व्यापक रूप किसी भी समांतर श्रेणियों की सूची का हो जाता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D, और इस तरह से आप और भी पद निकाल सकते हैं। तो चलिए आइए एक बार आप खुद ये बात जांचिए कि मैंने अगर यहाँ पे आपको दो श्रेणियाँ दी तो क्या ये समांतर श्रेणियाँ हैं। तो अगर आप इस प्रश्न को करने के लिए तैयार हैं तो एक बार वीडियो पॉज करके इसका हल करने का प्रयास स्वयं करें। अब अगर आप ये सॉल्व कर सक चुके हैं तो आइए इसका हल देख लेते हैं। तो हमें ये जांच करना है कि ये दोनों दी गई जो श्रेणियाँ हैं ये समांतर श्रेणियाँ हैं या नहीं। तो इसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, दो क्रमागत जो भी हमारे पास यहाँ पे पद हैं उनके बीच का अंतर। तो दूसरे और पहले पद का अंतर ये हो जाएगा जो कि माइनस चार आ रहा है। तीसरे और दूसरे पद का अंतर ये हो जाएगा जो कि प्लस चार आ रहा है। हमें चिन्हों का ध्यान रखना है और इसलिए हम कह सकते हैं कि क्योंकि समांतर सेम नहीं है, समान नहीं है, इसलिए ये समांतर श्रेणियों के सूची में नहीं आएगा। अब अगर आप यहाँ पे जो दूसरा उदाहरण है उस पर ध्यान दें तो आपको क्या करना है, रूट टू में से रूट वन को घटाना है और रूट थ्री में से रूट टू को घटाना है। मैं आपको बता दूँ कि आपको ये नहीं लगना चाहिए कि रूट टू और रूट वन का जो भी अंतर होगा वो रूट वन हो जाएगा। रूट के अंदर टू और रूट के अंदर वन के लिए हमें इन दोनों के ही क्या करने पड़ेंगे, मान लेने पड़ेंगे। तो अगर मैं एक अप्रोक्सीमेट मान ले लूं तो रूट टू होता है एक दशमलव चार एक चार और रूट एक यही रहता है, तो अंतर आ जाएगा शून्य दशमलव चार एक चार। और अगर आप रूट तीन माइनस रूट दो की बात करेंगे तो एक दशमलव सात तीन दो और इसमें से हम घटा दें एक दशमलव सात एक चार, ये दोनों ही जो वैल्यू हैं अनुमानित हैं, तो इनका भी अंतर हमारे पास आ जाएगा। अगर हम बारह में से चार घटाएंगे तो आठ, अगर हम दो में से एक घटाएंगे तो एक, अगर हम सात में से चार घटाएंगे तो तीन और एक में से एक घटाए तो शून्य। तो क्योंकि फिर से हमारे पास यहाँ पे जो अंतर है वो समान नहीं आ रहा, इसलिए हम कहेंगे कि ये भी सूची जो है समांतर श्रेणियों की सूची में नहीं आएगी। तो चलिए आइए, मुझे आशा है आपको ये बात समझ में आ गई कि कैसे हम किसी भी दी गई सूची को एक समांतर श्रेणी कहेंगे। और अब आइए देखते हैं कि हम किसी भी दी गई सूची, समांतर श्रेणी की सूची में एनथ टर्म कैसे निकालेंगे। मतलब अगर आपके पास एक कोई मान लीजिए सूची दी गई है और यहाँ पे आपको लगभग चार पद दे दिए गए। अब मेरा प्रश्न आपसे ये है कि आप इस ही सूची का एक हजार पाँच सौ सत्तानवे जो टर्म, जो पद है वो निकालिए। तो क्या आप ऐसा सोच रहे हैं कि आप इन्हीं पदों को लिखते जाएं, लिखते जाएं, लिखते जाएं और वो तो बहुत ही ज्यादा कठिन काम हो जाएगा। तो एक बार आइए पहले मैं समझती हूँ कि क्या हम ये काम किसी और तरीके से कर सकते हैं और क्या हमारे पास कोई भी एनथ टर्म के लिए सूत्र है। तो आइए हम यहाँ पे कुछ अध्ययन करते हैं और हम अध्ययन से ये देख सकते हैं कि अगर मैं ये कह दूं कि मेरे पास जो भी पहला टर्म है उसको मैं a1 लिखती हूँ, तो ऊपर दिए गए व्यापक रूप से आप देख सकते हैं कि a1 जो है वो a है। और यहाँ पे अगर मैं दूसरा टर्म देखूं, दूसरा पद देखूं तो वो है a प्लस डी। आप अगर तीसरा पद देखें तो वो है a प्लस टू डी। और इसी तरह से आप अगर चौथा पद देखें तो वो है a प्लस थ्री डी। हम क्या करते जा रहे हैं, जो हमें ऊपर पद मिल रहे हैं उसमें हम एक और एक डी जोड़ते जा रहे हैं। तो इन्हीं पदों के जो मान हैं उनको हम कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं कि हमने a में जब पहला पद निकाला तो कुछ भी नहीं जोड़ा, यानी हम कह लें कि हमने शून्य डी जोड़े। दूसरे पद में हमने क्या किया कि एक डी जोड़ा।
फिर हमने तीसरे पद में क्या किया कि ए में दो डी जोड़े और इस बार मैं दो को ऐसा करती हूँ कि लिख लेती हूँ कि वो तीन में से एक कम है। और आप अगर ये देखें कि चौथे में हमने तीन डी जोड़े जो कि चार में से एक कम हो गया। तो आप यहाँ पे ये देख पा रहे हैं क्या कि हमारे पास जो यहाँ पे दी गई संख्या है, जो पद की संख्या है और जो डी के साथ में गुणांक आ रहा है, उसमें कुछ तो संबंध है। और वो संबंध ये है कि अगर आप पहला पद निकालेंगे तो डी के साथ में शून्य को गुणा करेंगे। अगर आप दूसरा पद निकालेंगे तो डी के साथ में एक गुणा करेंगे। अगर आप तीसरा पद निकालेंगे तो तीन में से एक कम यानी कि दो डी के साथ गुणांक करेंगे। अगर आप चौथा पद निकालेंगे तो चार में से एक कम डी के साथ गुणांक करेंगे। तो इसी प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि अगर आप किसी भी दिए गए समांतर श्रेणियों की सूची में n पद निकालेंगे तो आप क्या यहाँ पे गुणा करेंगे d के साथ? N माइनस वन और यही सूत्र है हमारे पास किसी भी दी गई समांतर श्रेणी की nth या फिर कह लें nवा टर्म निकालने के लिए जो हमारे पास सूत्र है। तो आपको ये सूत्र अच्छे से ध्यान रखना है, बहुत ही ज़रूरी सूत्र है परीक्षा की दृष्टिकोण से भी और इस विषय को अच्छे से समझने की दृष्टिकोण से भी। इसके बाद हमने ये देखा कि मान लीजिए आपको किसी एक समांतर श्रेणी की प्रथम कुछ जो है सूची दी गई है मतलब प्रथम कुछ पद दे दिए गए हैं। अब मान लीजिए कि मैं इसी सूची की बात करूँ जो यहाँ पे मैंने दी है और मैं आपसे कहूँ कि मुझे पहले दोनों ही पदों का जो योगफल है वो बता दें तो आपके लिए आसान बात है, आप कहेंगे एक प्लस दो तीन हो गया। अब मैं आपसे कहूँ कि तीन पदों का बता दीजिए तो आप कहेंगे एक प्लस दो प्लस तीन जो कि छह हो गया। अब मैं आपसे कहूँ कि इस ही समांतर श्रेणियों की जो भी सूची आएगी उसमें मुझे आप पहले 1123 पदों का जो आपके पास योगफल है वो बताएँ, तो ये प्रश्न आपके लिए थोड़ा सा जटिल हो रहा है और फिर हमारे लिए एक सूत्र अगर यहाँ पे मिल जाता तो काफी अच्छी बात होती। तो इसलिए हमारे पास जो अगला सूत्र है वो ये बताता है कि प्रथम जो आपके पास n पद हैं उनका आप योगफल निकाल सकते हैं एस एन से। ध्यान रखिए मैं प्रथम n पद की बात कर रही हूँ, कोई भी n पद की बात नहीं कर रही, प्रथम n पद की बात कर रही हूँ। यानी आपको शुरू कहाँ से करना है, जहाँ से श्रेणियाँ ही शुरू हो रही हैं। तो प्रथम n पद की अगर हम बात करें तो उनका योगफल हो जाता है n बटे दो और इसका हमें गुणनफल निकालना होगा two a plus n minus one और इसका गुणांक d से। तो यहाँ पे जो n है वो ये बताता है कि कितनी आपने संख्याएँ ली, कितने पद लिए। A फिर से यही बताता है कि पहले पद का मान क्या है और d हमारे पास जो भी आपने सार्व अंतर लिया वो। यहाँ पे अगर हम इस ही जो हमें सूत्र है इससे थोड़ा सा अध्ययन करें और थोड़ा सा इसका रूप अंतर करने का प्रयास करें तो 2a को हम लिख सकते हैं a प्लस ए। और अब मैं जो बाद में मुझे a मिला उसके साथ में अगर जो ये दूसरा पद है उसको साथ में रखने का प्रयास करूँ तो आप एक चीज देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे मिल रहा है इस ब्रैकेट के अंदर क्या a n। और अगर मैं जिन भी संख्याओं का, जिन भी पदों का यहाँ पे निकालना चाह रही हूँ योगफल, उसमें मैं कह दूँ कि आखिरी पद को मैंने L कहा है तो ये भी हमारे पास सूत्र आ जाता है। मतलब अगर आप आखिरी पद को जैसे लास्ट कहते हैं तो L अगर कह देते हैं तो L को भी कई बार हम लिख देते हैं किससे, nth टर्म से, जो कि सेम ही बात है। तो इस तरह से यहाँ पे nth टर्म के लिए a n ना लिख करके मैंने L लिख दिया और ये भी हमारे पास किसका सूत्र आ गया, पहली प्रथम प्रथम n पदों का। इसके बाद में काफी खास सूत्र हमारे पास है और जिसको समझना काफी हमारे लिए लाभदायक हो सकता है। कुछ कुछ प्रश्नों में हमारे बहुत सारे चरण बच जाएँगे अगर हम इस जो मैं आपको सूत्र बताना चाह रही हूँ उसको अच्छे से समझ लें। और वो है सूत्र जो कि हमारे nth टर्म और जो हमारे nth टर्म यानी फर्स्ट n टर्म्स का जो सम है उसको संबंध दिखाता है, उसका संबंध दिखाता है। तो मान लीजिए आपके पास जो nth टर्म है वो है a n, तो हम इसको भी बराबर कह सकते हैं जितना भी आपको योगफल मिल रहा है प्रथम n पदों का, उसमें से अगर आप योगफल निकाल दें n माइनस वन पदों का, तो अगर आप इस तरीके से ये सूत्र, ये सूत्र, ये सूत्र और a n का सूत्र और जो हमारे पास समांतर श्रेणियों का व्यापक रूप है इसको अच्छे से ध्यान रख लेंगे तो शायद ऐसा कोई भी प्रश्न नहीं है जो आपके लिए कठिन हो। तो चलिए आइए कुछ प्रश्न हल कर लें। के के किस मान के लिए two k plus one, three k plus three और फाइव के माइनस वन का एक समांतर श्रेणी बनाएँगे। मतलब हमको तीन यहाँ पे पद दिए गए हैं और हमें ये देखना है कि ये समांतर श्रेणी कब बना सकते हैं। तो समांतर श्रेणी बनाने के लिए हमें बिल्कुल उसकी परिभाषा पे चला जाना पड़ेगा और हमें ये देखना पड़ेगा कि ये जो पद हैं उनके बीच का जो अंतर है वो सार्वंतर हो जाए। तो पहले दोनों पदों में जो अंतर है उसको हम d मान लेते हैं और निकालते हैं।
तो ये हो जाएगा थ्री के प्लस थ्री और टू के माइनस वन का अंतर। तो अगर हम यहाँ पे इसका अध्ययन करें और इसको हल करें तो थ्री के प्लस थ्री आया और माइनस टू के माइनस वन आएगा, जो कि हमारे पास के प्लस टू हो जाएगा। तो पहले दोनों पदों के बीच का जो अंतर है वो के प्लस टू आया और हम ये जानते हैं कि परिभाषा के अनुसार जो हमारे पास बाकी दोनों पद हैं वो भी सेम ही अंतर में होने चाहिए, जिनके बीच का भी अंतर समान होना चाहिए। तो अब हम फाइव के माइनस वन और थ्री के प्लस थ्री के बीच का अंतर निकाल लेते हैं। तो फाइव के में से हमें थ्री के हटाना है और फिर माइनस वन में से हमें माइनस थ्री हटाना है, जो कि हो जाएगा टू के माइनस फोर। और क्योंकि ये दोनों ही अंतर जो हैं वो समान होने चाहिए, उनका मान एक ही होना चाहिए एक समांतर श्रेणी बनाने के लिए, तो आइए k प्लस टू और टू के माइनस फोर को बराबर कर दें और अगर हम दोनों तरफ दो को घटा देंगे तो हमारे पास यहाँ वाला दो तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे माइनस छः बच जाएगा। और अब हम ऐसा करते हैं कि दोनों तरफ ही माइनस टू के कर देते हैं, तो यहाँ पे माइनस टू के हो गया और ये वाला टू के जो है वो कैंसिल हो गया और इस प्रकार हमें माइनस के जो है वो माइनस सिक्स मिल गया। और अब अगर हम इस पूरे ही समीकरण में माइनस वन मल्टीप्लाई कर दें या गुणनफल कर दें तो हमें के का मान जो है वो छः मिल जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे के का मान छः रखें तो आप देख सकते हैं कि आपको एक जो सूची मिलेगी वो समांतर श्रेणी की होगी। मुझे आशा है कि मैंने यहाँ पे जो भी बातें आपको बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।